हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ सब लोग अच्छे होंगे। आज के वीडियो में हम जानने वाले हैं कि AbortionkebadApnaDhiyankeserakhe आप जल्दी से रिकवर कैसे हो जाए या अपने केयर कैसे करें, इसी के बारे में आज हम डिटेल में जानने वाले हैं। मेरे बहुत सारे पेशेंट और व्यूवर्स हैं जो ये जानना चाहते हैं कि मैम हमारा Abortion होने के बाद में हम अपना ध्यान कैसे रखें, क्या खाएं, क्या पिए, ताकि हम बहुत जल्दी रिकवर हो जाए और अब हम अपना पहले की तरह हमारी लाइफ हम वापस से जी सकते हैं। तो जब भी आपका Abortion होता है तो Abortion आपका सर्जिकल भी हो सकता है, मेडिकली भी हो सकता है या फिर किसी और वजह से भी Abortion हो सकता है। तो सबसे पहले तो आपको अपना Abortion कंप्लीट करवाना है और ये कंफर्म करना है कि मेरा Abortion कंप्लीट हुआ कि नहीं हुआ। अब अगर आपका Abortion कंप्लीट हो गया तो उसके बाद में आपको कम से कम, अगर आपका सर्जिकली Abortion हुआ है तो कम से कम आपको दो से तीन दिन तक रेस्ट करना है। हाँ, आप चार छः घंटे रेस्ट करें और अगर आपका सर्जिकली Abortion हुआ तो पूरा एक से दो दिन आपको बेड रेस्ट जरूर करना है, तुरंत ऑफिस वगैरह नहीं जाना है। या कई महिला ऐसी होती है जो ऑफिस वर्क करती है, कोई हाउस वाइफ होती है, किसी को कोई मतलब अदरवाइज कोई भी जॉब हो आपकी, तो आप कम से कम दो से तीन दिन तक तो रेस्ट करें। जब आपको थोड़ा ठीक लगने लगे, आपको चक्कर वक्कर नहीं आ रहे हैं, तो आप अपना ऑफिस वर्क दो से तीन दिन के बाद में आप कर सकती है या वन वीक के बाद तो आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे, फिर आप कर सकते हो। खाने पीने में आपको जैसे पानी ज़्यादा से ज़्यादा पीना है, उसके बाद में आप लिक्विड सबसे ज़्यादा ले सकते हैं, जैसे आप जूस ले सकते हो, सूप ले सकते हो, नींबू पानी ले सकते हो, नारियल पानी ले सकते हो, इवन आप जैसे कि रेडीमेड जूस भी ले सकते हो। तो आपको अपनी डेली रूटीन में पानी का इंटेक सबसे ज़्यादा करना है। रेस्ट में आपको नाइट में तो रेस्ट करना है, पॉसिबल हो तो दिन में भी एक से दो घंटे आप रेस्ट कर सकते हो। इसके बाद में आपको हरी पत्तेदार सब्जियां ज़्यादा खाना है, दाल, प्रोटीन वगैरह। और अगर आपको ब्लड की कमी हो जाती है, आप एक बार ही अपना हीमोग्लोबिन टेस्ट करवा के देख ले। अगर मान लो आपको किसी भी वजह से ब्लड की कमी हो रही है, क्योंकि Abortion के दौरान कई बार ब्लीडिंग ज़्यादा हो जाती है, तो जिससे क्या होता है हीमोग्लोबिन का लेवल कम हो जाता है पेशेंट का, तो आप डॉक्टर आपको आयरन के टैबलेट भी प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। और अगर आपका हीमोग्लोबिन नॉर्मल है तो फिर आपको जैसे कि अनार का जूस आप ले सकते हो, जो भी लाल कलर के फ्रूट्स होते हैं जो ब्लड बढ़ाने में हेल्प करते हैं वो आपको पर डे लेना है। आप सलाद के रूप में भी ले सकते हैं, जूस भी ले सकते हैं। हरे पत्तेदार सब्जियां तो आपको बिल्कुल लेना ही है। इसके बाद में आप दालें भी ले ताकि आपको प्रोटीन मिले, बॉडी में वीकनेस ना आए, और दूध भी पिए ताकि आपको कैल्शियम की कमी ना हो। अब इसके बाद में हम देखते हैं कि आपको रेस्ट कितना करना है। तो अगर आप हाउस वाइफ है तो आपको कम से कम वन वीक तो रेस्ट करना है। अगर आपका ऑफिशियली वर्क है तो आप एक से दो दिन रेस्ट करें, जब आपको ठीक लगने लगे तब आप अपना ऑफिस का वर्क आराम से कर सकते हैं।
अगर आपको चक्कर वगैरह की प्रॉब्लम है या बीपी लो हो रहा है तो आप डॉक्टर की सलाह से मेडिसिन ले सकते हैं। अगर आपको बीपी लो की प्रॉब्लम है तो आप दिन में दो से तीन बार नींबू पानी भी पी सकते हो और आप ना एनर्जी लेवल बढ़ा के रखिए ताकि आपका बीपी लो ना हो और खाना बराबर टाइम से खाइए। हर दो तीन घंटे में कुछ ना कुछ खाते रहना है आपको। अभी हम देखते हैं कि आपको abortion के बाद में रिलेशन कब तक नहीं बनाना है। तो आपको जब भी आपका abortion कंप्लीट होता है तो कम से कम दो हफ्ते तक आपको रिलेशन नहीं बनाना है। अगर महिला कंफर्टेबल नहीं है तो हम वन मंथ तक भी रिलेशन बनाने के लिए सलाह नहीं दे सकते पेशेंट को। हाँ, अगर पेशेंट एग्री है तो आप टू वीक के बाद में आ, रिलेशन बना सकते हैं। जैसे ही आपका abortion कंप्लीट होता है तो उसके तुरंत बाद आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है कि जैसे अगर आपकी ब्लीडिंग बंद हो गई तो उसके बाद में आपको वेजाइनली कुछ भी इंसर्ट नहीं करना है टू वीक से पहले, यानी कि जैसे कि टैम्पन भी नहीं करना है, फिंगर भी नहीं इंसर्ट करना है, आप मेंस्ट्रुअल कप भी यूज़ नहीं कर सकते हैं। आप ब्लीडिंग के दौरान आपको पैड यूज़ करना है, ना कि वेजाइना में कुछ भी इंसर्ट करना है, क्योंकि इस दौरान बच्चेदानी का मुंह खुला रहता है, सर्विक्स ओपन रहती है, तो इन्फेक्शन फैलने का डर सबसे ज़्यादा रहता है। और आपको abortion या तो आपका सर्जिकली हुआ है या फिर मेडिकली हुआ है तो ब्लीडिंग का थोड़ा खतरा रहता है, ब्लीडिंग तेज रहती है, तो उस दौरान आपको पेड यूज़ करेंगे तो उसमें आपको पता भी चलेगा कि मुझे ब्लीडिंग कैसी हो रही है। टेम्पोन और कप में आपको समझ में नहीं आएगा। हाँ, आता है पर उतना समझ में नहीं आता जितना हमें पेड में पता चलता है कि मुझे ब्लीडिंग किस तरह से हो रही है और क्लोट भी निकल रहे हैं क्या। अगर आप कप का यूज़ करेंगे तो क्लोट आपके बच्चेदानी के मुंह पे ही रहेंगे और फिर वो इन्फेक्शन फैलाने लगेंगे। तो जब भी आपको पीरियड्स के दौरान आप वेजाइनली कुछ भी इंसर्ट नहीं करें, इंसर्ट करने से बचे। और इसीलिए हम बोलते हैं कि कम से कम दो हफ्ते तक तो आपको रिलेशन नहीं बनाना है, यानी कि वेजाइना में कुछ भी इंसर्ट नहीं करना है। अब इसके साथ में आपको आ, किन चीज़ों का ध्यान रखना है कि आपको एंटीबायोटिक्स प्रॉपर लेना है। आपको जो भी abortion आप करवाते हैं डॉक्टर के गाइडेंस में ही करवाना है, डॉक्टर के अंडर में रह के ही आपको करवाना है, अपनी मर्जी से नहीं करवाना। कई लोग वीडियो देख करके मेडिसिन खा लेते हैं, फिर जब समस्या होती है तो डॉक्टर से कंसल्ट करते हैं। तो आपको ऐसा नहीं करना है। इस इन चीज़ों के लिए सही गाइडेंस मिलना बहुत ज़रूरी है पेशेंट को। ऐसा नहीं है कि किसी का भी वीडियो देख करके और आपने abortion पिल्स खरीदी और खा ली, ऐसी गलतियां बिल्कुल भी ना करें। अब हम देखते हैं कि आपको ये भी पता होना चाहिए कि आपका ब्लड ग्रुप क्या है। मान लो अगर किसी का ब्लड ग्रुप नेगेटिव रहता है तो ऐसी कंडीशन में अगर आपका abortion ऑटोमेटिक हुआ है, यानी कि Miscarriage हुआ है, या फिर इस आपने सर्जिकली करवाया है, या बच्चे में धड़कन नहीं आई, बच्चे में कोई भी एबनॉर्मलिटी थी, या फिर आपने मेडिकली abortion अपनी मर्जी से करवाया है, और अगर आपका ब्लड ग्रुप नेगेटिव है तो ऐसी कंडीशन में डॉक्टर आपको एक एंटी डी करके एक इंजेक्शन आता है जो कि आपको आगे की, आगे होने वाले बच्चों में कोई प्रॉब्लम ना हो, फिर से Miscarriage का खतरा ना हो या मिस्ड abortion का खतरा ना हो, उसके लिए आपको एंटी डी इंजेक्शन लगाते हैं। यानी कि आपका ब्लड ग्रुप तो नेगेटिव है पर हस्बैंड का पॉजिटिव है, तो ऐसी कंडीशन में एंटी डी इंजेक्शन पेशेंट को लगाना बहुत ज़रूरी होता है। नहीं तो आगे चल के जो नेक्स्ट डिलीवरी होती है या बेबी आप कंसीव करते हैं तब आपको समस्या आ सकती है। अब इसके बाद में हम देखते हैं कि अगर आपको ब्लड की कमी होती है तो डॉक्टर आपको आयरन, कैल्शियम, प्रोटीन पाउडर वगैरह सब कुछ, मल्टीविटामिन सब कुछ प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। तो आपको वन मंथ तक ये पूरा ट्रीटमेंट लेना है, इसको बीच में बंद नहीं करना है। ये आपकी हेल्थ के लिए बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर ब्लड की कमी हो गई तो पेशेंट को चलने फिरने में चक्कर आएंगे, कैल्शियम की कमी होगी तो हाथ पैरों में दर्द होंगे, हड्डियाँ कमज़ोर हो जाएगी, प्रोटीन पाउडर नहीं मिलेगा तो आपकी मसल्स वीक हो जाएगी, है ना। तो आपको ये सारा ट्रीटमेंट तो लेना ज़रूरी है। इसके बाद में हम देखें कि आपके पीरियड्स जो रहते हैं वो कब आते हैं। तो abortion होने के बाद में आपके पीरियड्स थोड़े इनरेगुलर हो सकते हैं। तो जब भी आपका abortion कंप्लीट होता है उसके बाद में आपको कम से कम चार से पाँच हफ्ते तक पीरियड आने का इंतज़ार करना है। मान लो अगर आपके पीरियड पाँच हफ्ते में भी नहीं आते हैं तो ऐसे में आप डॉक्टर से कंसल्ट करके और अपना ट्रीटमेंट लें, जिससे कि आपके पीरियड जल्दी से आ जाए। अगर आप डॉक्टर के पास नहीं जा पा रहे तो हमारी भी ऑनलाइन अपॉइंटमेंट बुक करके आप हमसे भी बात कर सकते हैं। सबसे आखिरी में आता है कि आप अपने प्राइवेट एरिया की अच्छे से साफ़ सफाई रखें और बिल्कुल अपने हाइजीन को मेंटेन करके रखें। आशा करती हूँ कि इस वीडियो के माध्यम से मैं सब चीज़ें क्लियर कर पाई हूँ कि abortion के बाद आप अपनी कैयार कैसे करें, इन सब चीज़ों पे ध्यान दें और मानसिक तनाव बिल्कुल भी ना रखें। धन्यवाद।